नमस्कार, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी लाइव और इस समय हम खड़े हुए हैं फरीदाबाद के गांव दयालपुर के अंदर, जहां पर कि आज एक किसानों की महापंचायत हो रही है। आपको बता दें कि पूरे हरियाणा में जिस तरीके से किसानों ने जो है वो एक मुहिम बनाई हुई है कि जो भी मौजूदा पार्टी है, यानी कि भारतीय जनता पार्टी या जननायक जनता पार्टी के जितने भी नेता है, इनके जो भी कार्यक्रम किए जा रहे हैं, किसान नेताओं की तरफ से इसका बहिष्कार किया जा रहा है। लगातार गांव-गांव जाकर के जो है वो पंचायतें की जा रही हैं। कुछ ऐसा ही नज़ारा जो है वो हमने आपको लगातार दिखा रहे हैं। पहले सबसे पहले किसानों की जो पंचायत है वो मोहना गांव के अंदर हुई थी और उसके बावजूद नरियाला में, और आज जो है वो ये पंचायत फरीदाबाद के गांव दयालपुर के अंदर हो रही है। देख सकते हैं आप कितने जो किसान हैं वो यहाँ पे पहुंचे हुए हैं और भारी संख्या में कहीं ना कहीं किसान जो हैं वो रोष दिखाई दे रहा है किसानों के अंदर। तो आप देख सकते हैं कि लगातार जो पंचायतों का दौर है वो लगातार किसानों का जारी है और कहीं ना कहीं किसान जो है वो ये कह रहे हैं कि हरियाणा के जो उपमुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला का 21 तारीख को कार्यक्रम होना है और कार्यक्रम को लेकर के जो है वो यहाँ पे पहुंचने वाले हैं। 21 तारीख को होली मिलन कार्यक्रम जो है वो रखा गया है, लेकिन जो है वो किसानों ने एक मन बनाया हुआ है कि ये कार्यक्रम नहीं होने देना, क्योंकि जिस तरीके से पूरे हरियाणा के अंदर जो इसका विरोध देखने को मिल रहा है, क्योंकि किसान लगातार कई महीनों से जो है वो आंदोलन पे बैठे हुए हैं, अपनी मांगों को लेकर के बैठे हुए हैं। इसी तरीके से किसान जो है वो जितने भी किसान नेता हैं वो घर घर जा कर के, यानी कि तमाम गांव की जितने भी इस क्षेत्र के आसपास गांव लगते हैं उन सभी में जा कर के जो है वो पंचायतें कर रहे हैं। क्या कुछ पंचायतें हो रही हैं, एक बार किसानों से हम जानने की कोशिश करते हैं या ग्रामीणों से जानने की कोशिश करते हैं। क्या नाम जी आपका बाबा?
मेरा नाम गांव मोहनार, नाम रूपलाल है।
अच्छा, आज पंचायत की यहाँ पे आप लोगों ने क्या है, किस चीज़ को लेकर कर रहे हैं?
ये हमारे सरदार लोग उनका जो निर्णय आ रहा है उन्हीं के द्वारा हम पंचायत कर रहे हैं।
हम्म।
गांव-गांव जाकर मीटिंग कर रहे हैं। बहुत भारी संख्या में हम पंचायतें हो रही हैं और जिन इन कानून कानून उनके बारे में हम अपना फैसला ले रहे हैं।
हम्म। हम्म।
जो हमारी समाज कहेगी हम उस पर ही निर्भर हैं, उस पर उसको हम उसी को मान्य करेंगे, तन ते मन ते उसको स्वागत करेंगे उसका।
अच्छा, तन से और मन से स्वागत करेंगे। तो कहीं ना कहीं देखिए तन से और मन से स्वागत करने की बात कर रहे हैं। कुछ और लोग हमारे साथ जानते हैं। क्या नाम है सर आपका?
मेरा सतपाल नरवत है जी।
सतपाल जी, आप कहाँ से हो?
मैं खेड़ीकला गांव से आया हूँ जी।
अच्छा, आज क्या है प्रोग्राम ये?
आज यहाँ दयालपुर गांव में पंचायत रखी गई किसानों द्वारा कि हमारे जो डिप्टी सीएम हैं दुष्यंत चौटाला जी, वो होली मिलन समारोह मनाने के लिए नरियाला गांव में आ रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और हमारा इस बारे में ये कहना है कि हमारे आंदोलन दौरान 300 से ज़्यादा किसान शहीद हो चुके और जहां किसानों की इतनी दुर्दशा हो रही है और हमारी सरकार होली मिलन समारोह मनाने जा रही है, कितनी एक दुखद बात है ये।
हम्म। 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 हम्म।
तो हम इस पंचायत के माध्यम से नरेला गांव के किसानों से भी अपील करते हैं और सरकार से भी अपील करते हैं कि किसानों की बात सुने और होली मिलन समारोह मनाना छोड़ दे सरकार, अन्यथा ये किसान उनका विरोध करेंगे और यहाँ पर काले झंडे दिखाएंगे।
हम्म। तो लगातार जो है वो किसानों का विरोध चल रहा है और इसको लेकर के जो है वो पंचायतों का दौर चल रहा है। आपका क्या नाम है जी?
मेरा नाम धारा सिंह है जी, दयालपुर।
दयालपुर से।
हाँ जी।
तो गांव के लोग इकट्ठे हुए, आप लोग क्या फैसला लिया है?
फैसला तो अभी लेंगे जो भी है, पर फैसला तो आपको भी पता है और सभी को पता है। ये जो इन्होंने हमें जाति धर्म में और बांट करके हमारे आंदोलन कमज़ोर करना चाह रहे हैं, हमारा एक ही उद्देश्य होगा कि जो किसान होता है, किसान वो होता है ना कि उसकी विशेष कोई जाति होती है ना धर्म होता है।
हम्म। हम्म।
जो धरती माँ का सीना चीर करके मोदी जैसे लोगों के भी पेट भरता है, उसका नाम किसान है।
हम्म,
और इन्होंने हमारे आंदोलन को कमज़ोर करने की पूरी कोशिश की है। हम दोबारा हर धर्म हर जाति के लोगों को जोड़ेंगे और इन्हें ये दिखाएंगे किसान की क्या पावर होती है। और किसान की नहीं सुनेंगे तो इनको आगे दुष्परिणाम इनके आगे आएंगे राजनीति में भी।
हम्म।
यहाँ कोई राजनीति नहीं है, हर हर उसका जो है, हर पार्टी का आदमी है, वोटर तो वोट तो देता ही है किसान सबको।
हम्म।
इसमें ऐसे भी हैं जिन्होंने मोदी को भी वोट दिया है, और लेकिन आज उसके बारे में सब खिलाफ खिलाफत चल रही है।
हम्म।
किस लिए खिलाफत चल रही है कि भाई हमारी अनदेखी की है।
हम्म।
ये एक पहला प्रधानमंत्री है जो एक सरमाएदार के अगर बच्चा कोख में होता है, अगर उसका दर्द हो जाए तो वहाँ पहुँचता है, जैसा कि आपको पता है अडानी अंबानी जैसों के।
हम्म।
हमारे सैकड़ों किसान शहीद हो गए, इसने आंसू बहाने तो दूर, उन पर ये भी नहीं कहा भाई मैं मुझे जो है दुख है।
हम्म।
तो ऐसे प्रधानमंत्री के आंखें खोलने के लिए गांव-गांव में जाकर के पंचायत कर रहे हैं।
लेकिन जननायक जनता पार्टी के कार्यकर्ता कहते हैं कि कार्यक्रम होके रहेगा, लगातार तैयारियां उनकी जोरों शोरों से है। और क्या लगता है आप लोगों को?
जननायक जनता पार्टी जो बनी थी आपको भी पता है, और यहाँ जो मेरे से ज़्यादा अनुभवी लोग बैठे हुए हैं, ये एक कभी चौधरी देवीलाल एक महान आभूति होती थी हमारे देश में, आपको भी पता है, ये उसी के नाम पर जो है किसानों को ठग करके ले गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अब किसानों को सारा ये पता पड़ गया है कि भाई ये ठगियाँ हैं, और इसको तो ये पता पड़ जाएगा, ये जो ये बन रहा है जेजेपी का जो है संचालक, कि इसको अपनी और अपनी मम्मी की सीट बचानी भारी हो जाएगी, जैसे कि ये किसानों का विरोध कर रहा है, उनके साथ नहीं आ रहा।
तो कहीं ना कहीं जो है वो सीट बचानी भारी हो जाएगी किसानों का, साफ तौर से कहना है। एक बार हम और जानने की कोशिश करते हैं, कुछ और किसान बैठे हुए हैं। क्या नाम है जी आपका?
मेरा नाम नाहर सिंह धारीवाल है जी, गांव जवा।
अच्छा, क्या कहना चाहते हो आप?
हम ये कहना चाहते हैं जी, किसान जो है चार महीना से जो है परेशान है, रोड पे बहुत आदमी ने शहादत दे दी, उन्हें कुछ भी आज तक कोई दो मिनट के लिए उन पर रखने के लिए भी तैयार नहीं है।
हम्म।
और ये समाधान होना चाहिए, हमें एमएसपी मिल जाए, इसे चाह रहे हैं जी किसान।
हम्म।
इसी विषय में जो है डिप्टी साहब का जो है विरोध करेंगे।
बिल्कुल, देखिए किसान जो है वो ये कह रहे हैं कि इनकी जो समस्या है उसका समाधान हो जाए, उसके बाद चाहे भले ही भारतीय जनता पार्टी के नेता कोई कार्यक्रम करें या जननायक जनता पार्टी के नेता कोई कार्यक्रम, तो इनको कोई आपत्ति नहीं, लेकिन फिलहाल जो है वो इनकी समस्या का अभी तक समाधान नहीं हुआ। आपका क्या नाम है जी?
रूपचंद लांबा।
लामा साहब, क्या कहना चाहेंगे आप?
मैं यही कहना चाहूँगा कि जनता परेशान है और हम सब लोग पहले तो किसान ही हैं और अब हरियाणा के अंदर दो सीटें खाली हुई हैं, इन इनकी औकात तो इसमें पता लग जाएगी भाई क्या आती है।
हम्म।
और भाई हम खुल के विरोध करेंगे।
नागर साहब, आप भी यहाँ पहुँचे हुए पंचायत के अंदर, क्या कार्यक्रम रहेगा, उस दिन की क्या रूपरेखा बनाई है आप लोगों ने लगातार तीन पंचायतों में?
ये हमारी जो है बामन पायल किसान मजदूर संघ है जो अपना लगातार गांव-गांव जाके पंचायत कर रहा है, क्योंकि हमारा एक मानना है जो किसान का नहीं वो किसी का नहीं है। जे बीजेपी पार्टी, जेजेपी ये बिल्कुल किसान हितैषी नहीं है। तो हमारे किसान भाइयों में आप देख रहे होगे कि हर गांव में एक भारी जो समर्थन लोगों को मिल रहा है और वो एक बहुत ही अपने आप में एक बड़ा एक सोचने का विषय है कि ये लोग जेजेपी वाले, बीजेपी वाले कौन सी दिशा में जा रहे हैं, जहां हमारे किसानों की 70% आबादी इस देश में हो और 70% जो अन्नदाता जिसकी जो देश की अर्थव्यवस्था को चला रहा हो, ये उन्हीं के खिलाफ जा रहे हैं। तो आज जो माहौल बन रहा है वो बिल्कुल इनके खिलाफ माहौल बन रहा है। और आज इस मुसीबत में जो आज किसान अपना तीन तीन साढ़े तीन तीन महीनों से रोड रोड पे ही अपना लेटा हुआ है, पूरी सर्दी उनके ऊपर से गुजर गई, आज फिर गर्मी आ गई है और मच्छर उनको खा रहे हैं, लेकिन वो परवाह नहीं कर रहा, वो अपनी मांग मान रहा है और इनके जरा सी भी इनको जू नहीं रेंग रही है। तो अब जो हमारे जो मंच गाजीपुर से हमारा चलता है अपना किसान आंदोलन का, तो उनका हमारा सबका यही मानना है कि भाई जहाँ जहाँ ये लोग जाएंगे हम इनका भारी विरोध करेंगे। और अब आप देख ही रहे होंगे कि हर गांव में महापंचायत का आयोजन हो रहा है, लोग खुद इतने उत्साहित हैं कि भाई इनको वास्तव में शर्म आनी चाहिए कि जहाँ रोजगार नहीं, जहाँ हमारे पेट को रोटी नहीं, वहाँ ये होली मिलन करना चाह रहे हैं। हमारी काय की होली, काय की दिवाली। तो इनका भरपूर पूरी जोर से हर कोने कोने पे, हर गांव के मोड़ों पर भारी संख्या में हमारी माता और बहन, हमारे बुजुर्ग, नौजवान साथी इनको भारी मात्रा में इनको काले झंडे दिखाने का काम करेंगे, इनका विरोध करेंगे, अपना विरोध प्रदर्शन करेंगे। ये सब आप
लेकिन पुलिस प्रशासन पूरे तरीके से सतर्क है, किसानों को जो है वो पहले ही अंडरग्राउंड कर लिया जाएगा, होम अरेस्ट कर दिया जाएगा, उसको लेकर के पुलिस ने पूरी तैयारियां जो है वो पुख्ता की हुई हैं। कैसे पॉसिबल हो पाएगा आप लोग विरोध कर पाएंगे?
ये इलाका इतना कमज़ोर नहीं है, इस इलाके की बात है और इलाका अपनी मांग मान रहा है। हमें कोई, हम शांतिपूर्ण ढंग से अपना विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। हम कोई भी कानून तोड़ने की बात हमारे न पंच लोग करते हैं। आज आप इतनी भारी मात्रा में लोग देख रहे होंगे, अपनी शांति से हर एक इंसान को अपना धरना प्रदर्शन, अपना आंदोलन करने की वो है। अगर ये ऐसी हिटलरशाही करेंगे तो इस बार हम एसीपी को, सीपी साहब को, जो भी इनके बड़े बड़े अधिकारी है पुलिस को, उनका घेरने का काम करेंगे। हमारा तो एकदम बड़ा शांति से धरना प्रदर्शन है। अगर ये अब के हमको अरेस्ट करने की कोशिश करेंगे तो इनका बहुत भारी हमारे इलाके में इसका ये तानाशाही रवैया हम बिल्कुल नहीं इनका चलने देंगे। और अपना शांतिपूर्ण ढंग से हमारा अधिकार है, जो हम अपने अधिकार की बात कर रहे हैं कि भाई हमारा अधिकार हमें मिलना चाहिए। हम जो हमारा सारा तमाम हरियाणा, पूरा भारतवर्ष इन तीन काले जो ये इनके कानून है उनके विरोध कर रहे हैं और पूरा शांति प्रिय ढंग से चल रहा है। तो इसमें इन लोगों को ज़्यादा पुलिस की अगर ये इसमें इंटरफेयर किया तो इनको भारी नुकसान झेलना पड़ेगा। अभी मेरे बराबर में बैठे हुए चौधरी रूपचंद लामा जी का बिल्कुल सही कहना है कि भाई अगर ये ऐसी तानाशाही करेंगे तो इनकी आ रही है अब दो इलेक्शन सीट, उनसे इनके हमारे किसान भाई इनका जवाब देंगे उससे।
तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से लगातार पूरे हरियाणा में जो है वो किसानों ने एक मन बनाया हुआ है कि जो भी भारतीय जनता पार्टी या फिर जननायक जनता पार्टी के नेता जो है वो कार्यक्रम कर रहे हैं उसका लगातार ये लोग विरोध कर रहे हैं। और साफ तौर से इन लोगों ने एक ही बात कही है कि यदि पुलिस प्रशासन ने इनके ऊपर किसी तरीके का दबाव बनाने की कोशिश करी तो उसका जवाब भी ये लोग देंगे और उसका जवाब ये होगा कि आने वाले चुनाव में ये लोग उसका जो है वो बहिष्कार करेंगे इन पार्टियों का। और लगातार इन लोगों ने एक मन बनाया हुआ है कि आने वाले 21 तारीख को जो हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला का कार्यक्रम होने वाला है उसका वो पूरे तरीके से बहिष्कार करेंगे और इसको लेकर के लगातार जो है वो यह हर संभव प्रयास कर रहे हैं, गांव-गांव जाकर के लोगों को अपने इस आंदोलन में जुड़ने की अपील कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं पुलिस प्रशासन पूरे तरीके से सतर्क है, क्योंकि हरियाणा के मुख्यमंत्री का कार्यक्रम जैसे जिस तरीके से आज तक की रिपोर्ट है और जननायक जनता पार्टी के नेता कह रहे हैं कि ये कार्यक्रम होके रहेगा, तो देखने वाली बात ये होगी कि आने वाले 21 तारीख को कार्यक्रम होता है या फिर किसानों की बलिदान, किसानों की जो ये एक तरीके से आंदोलन चल रहा है इसकी भेंट चढ़ेगा।